दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। आप सभी का सपना है सरकारी नौकरी का, तो बिहार में दोस्तों दो चार पाँच हज़ार पदों पर नहीं, कुल तीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस पदों की नई स्वीकृति दी गई है। तो चलिए फटाफट आप सभी फुल डिटेल्स जानकारी देखिए। आप देखिएगा तो इसमें कुछ ऐसे पोस्ट है जो टेंथ पास पर ही है, कुछ बारहवीं पास पर भी है, कि कुछ ग्रेजुएशन लेवल पर भी है। अलग अलग तरह का बहुत सारे पोस्ट है। कुल मिलाकर देखिएगा तो तीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस पोस्ट। तो फुल डिटेल्स जानकारी चलिए आप सभी देखिए। और दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी ये बताइए कि आप किस वैकेंसी के इंतज़ार में, आप में से कौन-कौन सी जी एल फोर वैकेंसी के इंतज़ार कर रहे हैं और कौन-कौन न्यू अपडेट जानना चाहते हैं, दरोगा नई वैकेंसी की कौन-कौन इंतज़ार कर रहे हैं, बिहार पुलिस, आप सभी फटाफट कमेंट करके बताइए। तो चलिए यहाँ से आप अलग-अलग तरह का सभी फुल डिटेल्स यहाँ से देखिए। तो देखिएगा सबसे पहले नंबर में ना गृह विभाग यानी होम डिपार्टमेंट से संबंधित है। अब आगे आपको टेंथ लेवल से रिलेटेड भी पोस्ट दिखेगा जो कि हज़ारों की संख्या में है। बारहवीं लेवल पर भी पोस्ट है, ग्रेजुएशन लेवल पर भी पोस्ट है, बहुत सारे अलग अलग तरह का पोस्ट है। तो यहाँ से एक एक करके फुल डिटेल्स देखिए। तो पहला देखिएगा यहाँ पर गृह विभाग होम डिपार्टमेंट से संबंधित हो गया। पद का नाम है कार्यपालक अभियंता, यानी यह इंजीनियरिंग से संबंधित पोस्ट, असैनिक यानी सिविल से संबंधित है। दो पोस्ट हो गया, लेवल ग्यारह का जॉब है। सहायक अभियंता असैनिक छः पोस्ट है। कन्या अभियंता ये जूनियर लेवल का होता है, अठारह पोस्ट है। सहायक अभियंता विद्युत का दो हो गया, कन्या अभियंता चार पोस्ट। इस तरह से और कौन सा ये पोस्ट है, लेवल सात, लेवल नाइन, इस तरह से सैलरी के अनुसार यहाँ पर दिया हुआ है। तो ये गृह विभाग संबंधित बत्तीस सीट यहाँ पर हो गया। फिर इसके बाद आप देखिएगा मंत्रिमंडल सचिवालय पुस्तकालय सहायक। आप में से बहुत सारे ऐसे होंगे जो लाइब्रेरियन का डिग्री किए होंगे, तो लाइब्रेरियन की वैकेंसी की कौन-कौन इंतजार कर रहे हैं फटाफट कमेंट करके बताइए। तो पुस्तकालय सहायक का देखिएगा दो यहाँ पर हो गए, लेवल टू से संबंधित पुस्तकालय सहायक पुस्तकालय अध्यक्ष दो सीट है, लेवल फोर संबंधित जॉब है, चार यहाँ पर हो गया। ये मंत्रिमंडल सचिवालय संबंधित है, तो इसमें ज़्यादा स्टाफ की वैसे ज़रूरत नहीं रहता, इसलिए कम ही सीट है। इसके बाद देखिएगा पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग मुख्य अभियंता का एक, अधीक्षण अभियंता निम्नवर्गीय लिपिक दो। तो ये एलडीसी वाला जो पोस्ट होता है ना बारहवीं लेवल पर होता है और ये बहाली बीएसएससी यानी बिहार कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से की जाती है। आगे देखिएगा तो हजारों प्लस भी पोस्ट अलग अलग तरह का, तो चलिए एक एक करके देखिए आप। इसके बाद देखिएगा तो यहाँ से पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग का अलग अलग तरह का है, निम्नवर्गीय लिपिक का दो, मत्स्य विकास पदाधिकारी का तो ये सात। तो ये देखिएगा तो हाल फिलहाल में भी वैकेंसी ये निकाला गया था बीटीएससी आयोग यानी बिहार तकनीकी सेवा आयोग के माध्यम से मत्स्य प्रसार पदाधिकारी का ये सब हो गया। इसके बाद देखिएगा आप अन्य यहाँ से तो सामान्य प्रशासन विभाग से संपादक उप संपादक का पोस्ट हो गया यहाँ पर एक दो इस तरह से है। इसके बाद देखिएगा श्रम संसाधन विभाग निम्न वर्गीय लिपिक। अब यहाँ पर देखिए अच्छा खासा सीट है, निम्न वर्गीय लिपिक यानी कि एलडीसी से रिलेटेड पोस्ट हो गया। सीटों की संख्या देखिएगा एक सौ इकहत्तर, लेवल टू दो सौ पचास इस तरह से। और उच्च वर्गीय लिपिक यूडीसी, तो यूडीसी का एक सौ चौदह, तो ये हो गया। और यूडीसी वाला जो पोस्ट होता है ग्रेजुएशन लेवल पर, और एलडीसी वाला पोस्ट होता है बारहवीं। बारहवीं आप किसी भी विषय से पास है तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए योग्य रहते हैं।
इसके बाद देखिएगा श्रम संसाधन विभाग में तो कारखाना निरीक्षक कारखाना निरीक्षक यानी इंस्पेक्टर लेवल का ये पोस्ट है तो 26 यहाँ पर सीट हो गया। मुख्य कारखाना निरीक्षक लेवल 12 का पोस्ट है तो ये तो वैसे प्रमोशन से भरा जाएगा। ये सब की बहाली निकाली जाएगी बीपीएससी के माध्यम से, लेवल नाइन वाला। तो इस तरह से तैंतीस सीट हो गया। इसके बाद देखिएगा पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग, इसमें देखिएगा छात्रावास प्रबंधक का इक्यानवे सीट है, इक्यानवे ये हो गया। तो ये देखिएगा दोस्तों, तो अभी क्या है, अभी तो इसमें कुछ ही देखे हैं। तो वित्त विभाग यानी फाइनेंस डिपार्टमेंट की ओर से नए सीटों की पद सृजन की यहाँ पर देखिएगा तो स्वीकृति दी गई। ये जो भी सीट है ना, ये नया सीट है, जो पहले से सीट खाली है उस अनुसार बहाली की जाती है। और अभी क्या हुआ है कि तीस हज़ार प्लस यानी तीस हज़ार पाँच सौ प्लस पोस्ट का यहाँ पर स्वीकृति दिया गया। अब स्वीकृति सब कुछ मिल गया है तो फिर यहाँ पर तुरंत बहाली सब कुछ होगी। और आगे देखिए यहाँ पर बारहवीं ग्रेजुएशन लेवल से संबंधित कौन कौन सा पोस्ट है, तो इसी में आप देखिएगा सहायक जिला अग्निशमन पदाधिकारी का नौ पोस्ट हो गया। इसके बाद अनुमंडल पदाधिकारी अग्निशमनालय पदाधिकारी पंद्रह पोस्ट, ये देखिएगा हाल फिलहाल बीपीएससी के माध्यम से निकाला गया था। और इसके बाद देखिएगा अग्निशमनालय पदाधिकारी का चार सीट है, प्रधान अग्निक का यहाँ पर आठ सीट है, अग्निक चालक का आठ सीट है, अग्निक यानी फायरमैन का बारह सीट, ये गृह विभाग से संबंधित हो गया। इस तरह से बिरानवे सीट हुआ। इसके बाद देखिएगा अनुसचिवीय संवर्ग, तो कार्यालय पर्यवेक्षक, प्रधान लिपिक, निम्नवर्गीय लिपिक, ये सब हो गया। इसके बाद देखिएगा परिचारी, परिचारी वाला जो पोस्ट होता है ना टेंथ लेवल पर होता है, इसको ग्रुप डी भी कहा जाता है, समूह घ से संबंधित ये होता है। कार्यालय परिचारी आदेशपाल लेवल वन का है, पंद्रह सीट है। कार्यालय परिचारी रसोईया दस सीट है। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर पंचायती राज, तो यहाँ पर पंचायती राज विभाग से संबंधित देखिए यहाँ पर तो मुख्य योजना पदाधिकारी का अड़तीस सीट हो गया, ये लेवल नाइन का हो गया, बीपीएससी के माध्यम से ये सब बहाली की जाती है। और निम्न वर्गीय लिपिक एलडीसी वाला, तो ये बीएसएससी के माध्यम से जिला अभियंता चौंतीस पोस्ट हो गया, सहायक अभियंता का छियासी पोस्ट, कनीय अभियंता का इकतालीस, मुख्य लेखा पदाधिकारी का अड़तीस पोस्ट। तो इस तरह से देखिएगा पंचायती राज विभाग में तीन सौ उनचास सीट है, जिसमें सबसे अधिक देखिएगा तो एलडीसी वाला सीट हो गया। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर श्रम संसाधन विभाग का तो उप प्राचार्य का यहाँ पर है एक सौ अड़सठ सीट प्राचार्य का। तो ये देखिए यहाँ पर आप सोच रहे होंगे ये क्या है, तो ये आईटीआई कॉलेज से संबंधित समझिए, श्रम संसाधन विभाग से संबंधित आईटीआई कॉलेज होता है, तो इसी सब में ये सब बहाली किया जाएगा। और भी दूसरा चीज़ हो सकता है, तो यहाँ पर प्राचार्य का देखिए एक सौ सत्ताईस सीट, उपनिदेशक का चौवन, संयुक्त निदेशक का आठ, इस तरह से तीन सौ संतावन सीट हो गया। तो यहाँ से आप दो पेज तो देख लिए। अब चलिए यहाँ से आप सभी तीसरा देखिए, तो तीसरा आप देखिएगा ना, तो यहाँ पर श्रम अधीक्षक का है संतावन सीट हो गया लेवल नाइन का, सहायक श्रम आयुक्त का बीस सीट हो गया, उप श्रम आयुक्त का तेरह सीट और अपर श्रम आयुक्त का यहाँ पर एक सीट। तो इस तरह से यहाँ पर पंचानवे सीट हो गया श्रम संसाधन विभाग से संबंधित। इसके बाद देखिएगा वित्त विभाग, तो वित्त विभाग आईटी मैनेजर संबंधित एक सीट हो गया। अब यहाँ पर लास्ट में शिक्षा विभाग और कुछ आगे सीट है, विद्यालय अध्यापक का देखिएगा ग्यारहवीं बारहवीं में तो चार हज़ार चौहत्तर सीट फिर से नया स्वीकृत किया गया और ये नया स्वीकृत हुआ है तो तुरंत यहाँ पर बीपीएससी के माध्यम से बहाली आएगी।
इसके बाद हो गया विद्यालय अध्यापक नौवीं दसवीं का तैंतालीस सौ सोलह, विद्यालय अध्यापक छठी से आठवीं का उनसठ सौ संतावन, विद्यालय अध्यापक एक से पाँच देखिएगा तो ग्यारह हज़ार उनचालीस। तो इस तरह से देखिएगा तो पच्चीस हज़ार तीन सौ छियासी जो है ना टीचर से संबंधित हुआ, बाकी यहाँ पर नॉन टीचिंग से रिलेटेड पोस्ट हुआ तो तीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस। इसके बाद देखिए यहाँ पर बारहवीं लेवल से संबंधित यहाँ भी पोस्ट है और इसमें भी देखिएगा तो सीटों की संख्या ना अच्छा खासा है। यहाँ पर देखिए लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग से संबंधित है, पोस्ट का नाम जो है ना कार्य निरीक्षक है, 1114 सीट लेवल टू का है। लेवल टू मतलब ये हो गया बारहवीं लेवल से संबंधित, इसमें आपको क्वालिफिकेशन ये सब चीज़ें देखने को मिलेगा। और बारहवीं लेवल से रिलेटेड जो भी पोस्ट होता है ना ये बहाली बीएसएस यानी बिहार कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से की जाती है। सीटों की संख्या देखिए ग्यारह सौ चौदह। इसमें जो भी सीट है दोस्तों सभी परमानेंट जॉब वाला है, यानी इसमें आपको फिक्स परमानेंट जॉब के अनुसार सैलरी सारा कुछ मिलने वाला है, इसलिए यहाँ पर लेवल टू लेवल थ्री ये सब चीज़ें लिखा हुआ है। इसके बाद देखिएगा अनुसूचित जाति कल्याण विभाग में कल्याण पदाधिकारी अनुश्रवण पदाधिकारी का तो अड़तीस नौ इस तरह से हुआ। कृषि विभाग में देखिएगा सहायक नियंत्रक का छियालीस सीट हो गया, माप एवं तौल से संबंधित। उप नियंत्रक माप एवं तौल में ग्यारह है, संयुक्त नियंत्रक माप एवं तौल में पाँच, नियंत्रक माप एवं तौल में एक, इस तरह से तिरसठ सीट हुआ। अब अगला देखिएगा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी तकनीकी विभाग में तो अनुदेशक का यहाँ पर देखिएगा अच्छा खासा सीट है, सात सौ छब्बीस सीट है, लेवल सिक्स का ये जॉब है। वरीय अनुदेशक का देखिएगा एक सौ पैंतालीस, प्रधान अनुदेशक का देखिएगा सत्तर, प्रयोगशाला सहायक का देखिएगा एक हज़ार संतानवे, ये भी अच्छा खासा सीट है लेवल सिक्स का। और ये देखिएगा तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग से संबंधित है तो यहाँ पर नौ सौ इकतालीस सीट है और यहाँ पर तेरह सौ संतावन। तो सबसे अधिक देखिएगा तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग से संबंधित सीट क्रिएट किया गया। ये किससे संबंधित होता है तो ये देखिएगा तो I T I T यानी पॉलीटेक्निक कॉलेज और इंजीनियरिंग कॉलेज में संबंधित है, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग से संबंधित होता है। तो ये सब जो भी सीट है उसी में बहाली भी किया जाएगा। तो प्रयोगशाला सहायक का देखिएगा एक हज़ार संतानवे, वरीय प्रयोगशाला सहायक का दो हज़ार दो सौ सीट है, प्रधान प्रयोगशाला सहायक का एक सौ सीट है। और यहाँ पर पे स्केल दिया हुआ level six, level seven, level eight. इसके बाद देखिएगा खाद्य उपभोक्ता संरक्षण विभाग संबंधित निबंधक का बीस सीट है, लेवल नाइन, ये बीपीएससी के माध्यम से बहाली होगी लेवल नाइन से संबंधित। इसके बाद देखिएगा खाद्य उपभोक्ता संरक्षण विभाग संबंधित निजी सहायक का तीन सीट है। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर तो पथ निर्वहन विभाग से संबंधित एक सीट हो गया और गृह विभाग आरक्षी शाखा में पुलिस उपाधीक्षक यानी डीवाईएसपी का पोस्ट, डीएसपी वाला दो सीट हो गया, पुलिस निरीक्षक इंस्पेक्टर का चार पोस्ट, परिचारी तीन पोस्ट, सहायक अवर निरीक्षक साठ सीट है और हवलदार का एक सौ चालीस, इस तरह से दो सौ नौ। कुल मिलाकर देखिएगा तो आप तीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस। अब ये आप सोच रहे होंगे इस पर बहाली कब तक आएगी, तो ये देखिए अभी कुछ ही देर पहले देखिएगा तो अभी वर्तमान में बिहार के जो वित्त मंत्री है सम्राट चौधरी जी, आप देखिएगा तो फेसबुक पेज और सोशल मीडिया ट्विटर के माध्यम से ये जानकारी दिए हैं कि देखिएगा यहाँ पर तो मैंने माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के निर्देशानुसार तीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस नए पदों की स्वीकृति प्रदान किया। यानी दोस्तों बिहार में वित्त विभाग की ओर से तीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस पद जो है देखिएगा तो नया क्रिएट किया गया और इस पर आपको जल्द ही वैकेंसी देखने को मिलेगा। और एक वीडियो में आप लोगों को फुल डिटेल्स में इसका क्वालिफिकेशन क्या कुछ रहने वाला है, क्योंकि एक सीट देखिएगा ना आप यहाँ पर टोटल तीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस है, ये तो आप देख ही लिए यहाँ पर। और वित्त विभाग से सहमति मिल गया है सारा कुछ। इसमें देखिएगा जैसे ये कार्य निरीक्षक वाला सीट है ग्यारह सौ चौदह है, तो ये बिहार एस एस सी आयोग के माध्यम से बहाली की जाएगी और लेवल टू से संबंधित है, तो इसका क्या कुछ क्वालिफिकेशन रहेगा इन सभी चीज़ों के बारे में क्लियर कर देंगे। और देखिए बिहार में कोई भी भर्ती आती है, कुछ भी अपडेट रहता है, सबसे पहले आपको इसी चैनल पर जानकारी मिलता है, तो फटाफट आप सभी चैनल सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। प्रयोगशाला सहायक का देखिएगा एक हज़ार संतानवे, तो ये सब के लिए आपको नॉर्मल क्वालिफिकेशन देखने को मिलेगा, ये नहीं कि इसमें कुछ खास मांगा जाएगा। तो आप लोगों को एक वीडियो में और अच्छे तरीके से सभी पोस्ट वाइज क्या कुछ क्वालिफिकेशन रहने वाला है, बी एस एस सी आयोग के माध्यम से जो बहाली आएगी उसमें देखिएगा तो कुछ खास क्वालिफिकेशन ये सब चीज़ें नहीं मांगा जाता है। और आप सभी फटाफट कमेंट करके बताइए कि आप में से कौन-कौन सी जी एल फोर यानी चतुर्थ स्नातक स्तरीय वैकेंसी की बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, दरोगा वैकेंसी की इंतजार कर रहे हैं, कौन-कौन न्यू अपडेट जानना चाहते हैं, कब तक कितने पदों पर वैकेंसी आ रही है, फटाफट कमेंट करके बताइए।